नमस्ते भारत, नमस्ते किसान। मैं Ganesh Kisan फिर से किसान कार्यशाला प्लेटफॉर्म पर आज हूँ आंध्र प्रदेश और आंध्र प्रदेश में कई सारे किसान मित्र साथ में हैं और एक बड़े फार्मर जिनका पिछले साल पचास हज़ार पौधा यहाँ पे सक्सेस किया हुआ है, वही किसान का सौ एकड़ में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वो कर रहे हैं। तो शायद सौ एकड़ में यहाँ पे केला कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में हम लोग अभी जाएंगे। आज आया हूँ लैंड को देखने के लिए। ये एक बड़ा ता, सा तालाब भी यहाँ पे बनाकर रख रहे हैं ताकि पानी का स्टोरेज सौ एकड़ केले के लिए पानी का जो शेड्यूल लगेगा। तो यहाँ तीन महीने पहले आकर पूरा विज़िट हुआ था। विज़िट होने के बाद में लैंड को ख़रीद कर लैंड को अभी लेवलिंग करना शुरू है। आपको थोड़ा सी ट्रैक्टर वगैरह साधन सामग्री दिखा देता हूँ। और वो भाई साहब है सामने जो केले के बहुत बड़े व्यापारी हैं और इनकी काफ़ी लोडिंग की गाड़ियाँ यहाँ से चलते हैं और यही मेरे साथी हैं। मेरा जो माल जाता है C K G nine banana plant का जो भी सीके की गाड़ियाँ कट्टी है इनके पास ही जाती है। ये तार की फेंसिंग आपको अगर दिखेगी लगभग लगभग ये जो तार है जितना आपको ये तार फेंसिंग दिखेगा उतना यहाँ पूरा ये सौ एकड़ का एक ही केले का प्लॉट बनेगा। <laughs> इनका पहले पचास हज़ार पौधा यहाँ पे लगा हुआ है, उसका भी एक सेशन मैं कल के दिन जाऊँगा तो वीडियो बनाकर डालूँगा। <clears throat> ये पूरा जहाँ तक आपको नज़र मिले वहाँ तक पूरा ये सौ एकड़ का पूरा प्लॉट बना हुआ है और सौ एकड़ के बीच में सेंटर में मैं खड़ा हूँ जहाँ पर आ, ये तालाब बनाया हुआ है। जो तालाब यहाँ के जो नहर होते हैं, नहर से कनेक्टिविटी में है। नहर में पानी आएगा तो नहर का पानी तालाब में डाला जाएगा। दूसरा यहाँ पे पूरा ग्राफ वगैरह लेकर कम से कम दस बोरिंग, अभी लाइव बोरिंग तीन है यहाँ पर, जिसका पानी हम लोगों ने टेस्ट कर लिया है और टेस्ट करने के बाद में कुछ बीस एकड़ में हमने यहाँ पे बाजरा लगा दिया है। जैसे ये वाला एक, दो, ये तीन, और ये चौथा सेशन, ये पूरा कम्प्लीटली ये सनलाइट आ रहा है, सूरज की रोशनी, इसकी वजह से लास्ट तक नहीं दिखा पाऊँगा। एक्चुअल एंट्री वहाँ से है, आगे से, वहाँ से इधर आना है। तो ये कम से कम बीस एकड़ में अलग-अलग जगह पे सॉइल टेस्टिंग के लिए हम लोगों ने बाजरा यहाँ पे लगा दिया है। केले में भी काफ़ी अच्छा करेंगे। उससे पहले जो लैंड की पूरी प्लेन यहाँ पे लैंड की हुई है, लैंड को प्रिपेयर्ड करके फिर केला लगाएंगे। नहीं तो कोई भी किसान या कोई भी मित्र, जैसे गुजरात से कई किसान मित्रों के फ़ोन आ रहे हैं कि सौ एकड़ केला लगाना है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में जाना है। लेकिन किसान मित्रों, लैंड को पहले प्रिपेयर करना पड़ेगा और सॉइल टेस्टिंग करना पड़ेगा, वाटर टेस्टिंग करना पड़ेगा, या सॉइल टेस्टिंग करने के बाद में ऑर्गेनिक परसेंटेज अगर उस मिट्टी में नहीं है तो ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक परसेंटेज बढ़ाने के लिए हमें क्या, कौन सी चीज़ें या कौन सी फसलें उसमें लेनी चाहिए, वो फसलें पहले लगाकर भले ही पहले साल केला नहीं लगे, केला लगाने की उतनी अतिशीघ्र घाई जो बोलते हैं <laughs> तो वो नहीं करनी है, क्योंकि केला ये ऐसा क्रॉप है कि एक बार लगाओ और लगाने के बाद कम से कम पाँच बार कटिंग होना चाहिए, दस बार कटिंग होना चाहिए। तो इतनी बड़ी लैंड में अगर आप दस बार कम से कम कटिंग कर रहे हो ना, तो दो पैसे आपके जेब में आएंगे। नहीं तो शुरुआती चरण में लैंड परचेस लैंड परचेस के बाद में लैंड को फ्लैट बनाना, फ्लैट बनाने के बाद में उसमें ड्रिप इरिगेशन करना, ड्रिप इरिगेशन के बाद में फिर पौधा प्लांटेशन करना, ये बहुत बड़ी मोटी अमाउंट लगती है। तो ये अमाउंट एक्सेस नहीं जाए उसके लिए हमें सोच समझकर आगे कदम बढ़ाना है और फिर केले में जाना है, ना कि जब लैंड पूरा रिकवर करके फ्लैट करके उसमें केला लगा दिया है, वो चीज़ें गड़बड़ रहेगी। ये थोड़ा सी पहल दिखानी थी कि आंध्र प्रदेश, तेलंगाना तेलंगाना में भी हैदराबाद में कम से कम 25 एकड़ में लैंड फार्मिंग, जैसे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग बोलेंगे उसे, किसानों का सारा पौधा सीके जी नाइन, ड्रिप सीके का और गाइडलाइन सीके की, और केला किसान कट करके मार्केट में दे सकता है। जो पास पास के आपके पास बड़ी बड़ी सिटीज़ है उनको जो केला चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कई सारी वैरायटियाँ लगती है, ओनली जी नाइन नहीं लगेगा, जी नाइन के साथ में दूसरे वैरायटियाँ भी लगेगी, उसमें भी पूरी गाइडलाइन रहेगी। और उसको बेचने की प्रणाली लगाने से लेकर कटिंग तक का जो आगे का शेड्यूल है, दूसरा उसको बेचना कौन से मार्केट में है और पैसा कहाँ से अच्छा कलेक्टिंग होगा किसान को, एक बार लगाने के बाद बार बार कटिंग कैसे आए, उसके लिए क्या ग्राफ रहेगा, सॉइल स्ट्रक्चर कैसा है, उस हिसाब से उनका वो ग्राफ रहेगा। सारे किसानों को एक जैसा ग्राफ नहीं हो सकता है क्योंकि सॉइल का स्ट्रक्चर अलग अलग है। यहाँ मैं आया हूँ आज, कम से कम ये मेरा सात से आठ नंबर का प्लॉट है जो मैंने ये विज़िट किया हुआ है, बराबर। तो हर जगह पे सॉइल का स्ट्रक्चर अलग अलग है। जैसे यहाँ पे ये दोमट वाली मिट्टी है, गोराड़ मिट्टी जिसे बोलते हैं, भुरान वाली मिट्टी, थोड़ा सा कालापन भी है, गो गोराड़ मिट्टी जिसे बोलेंगे। दूसरा, केले के लिए चाहिए कंप्लीट पानी। कंप्लीट पानी मतलब कि दो चीज़ें केले के लिए मास्टर है, एक जेब में पैसा और आपके ट्यूबवेल में पानी या आपके कुएं में पानी। ये दो कटु सत्य है मित्रों, ये जिनके पास में है वो केले के पास आ सकता है, नहीं तो आप जो भी खेती कर रहे हो उस खेती को कैसे बेटर करना है उसके लिए भी किसान कार्यशाला आपके साथ में है।
गेहूँ, चना जैसे छः महीने का पानी है तो छः महीने के पानी में हम लोग कौन सी अच्छी फसल ले सकते हैं। मेन है कि एक एकड़ के खेत में हम जो भी फसल लगा रहे हैं, जो भी कार्य कर रहे हैं, उस फसल में हम लोग उत्पादन कैसे बढ़ाएं, इसके ऊपर आगे बढ़ना है, ना कि अकेला केला। क्योंकि जिसके पास पानी है, पैसा है, उसके पास केला है, तो उसके पास Ganesh Kisan है, ऐसी बात नहीं है। एक्चुअल मैंने ठान लिया है कि जिनके पास पानी नहीं है, जिनके पास ड्राई एरिया है, जिनके पास बारिश के पानी के ऊपर आश्रित किसान हैं, उनको भी मैं शिक्षित करूं, एजुकेट करूं। जितना मैंने इस नेचर से लिया हुआ है, जितना मेरे पास मैंने मेरे पास जो संचय किया हुआ है, वो संचय को आप किसान मित्रों तक पहुंचाने का मेरा एक ही उद्देश्य है कि भारत का किसान ये पूरे विश्व में कुछ नया आयाम और पैगाम लेकर आए, क्योंकि कृषि में अभी पूरा वर्ल्ड का जो देखने का नज़रिया है वो भारत की तरफ चेंज हो रहा है। लेकिन हमें उस नज़रिए को ध्यान रखते हुए हमें हमारी खेती में पर्यावरण पूरक, मट्टी पूरक, पानी पूरक और हमारा शारीरिक, मानसिक और सारी चीज़ों को पूरक चीज़ों को काम करने का हमें कार्य करना है। और इतना बोलकर मैं मेरा वीडियो ख़त्म करता हूँ। मतलब कि अभी यहाँ पे केला लगेगा, उसके बाद में और अलग-अलग सेशन रहेगा। एक्चुअल तीन महीने पहले ही यहाँ की वीडियो आनी चाहिए थी, लेकिन उस समय यहाँ पे ये चीज़ें थी, सामने आपको दिख रहा है ये वाली चीज़ें। लैंड को पहले देखा गया, देखने के बाद में लेना है नहीं then लेना है, क्या इन्वेस्टमेंट करनी है नहीं करनी है, ये चीज़ें यहाँ से आ, सारी चीज़ें होने के बाद में आज तीन महीने बाद लैंड को काफ़ी अच्छी तरीके से इन्होंने डेवलपमेंट किया हुआ है। मतलब कि चारों तरफ से ये आंध्रा की पहाड़ियाँ <laughs> जो लकड़ी के जंगल है, लाल चंदन, वो वाली सारी चीज़ें हैं इधर आगे में, वो जो दिख रहा है। ये पहाड़ी सूखी पहाड़ी है, इसमें लाल चंदन नहीं है, नॉर्मल लकड़ियाँ है। एक्चुअल पुष्पा पिक्चर जो बनी थी वो इसी क्षेत्र में बनी हुई है। यहाँ से कुछ उस दिशा में वो डैम वगैरह सारी चीज़ें हैं, घना जंगल है। ओके, थैंक यू भारत. नमस्ते किसान, मैं Ganesh Kisan. फिर से कुछ नया आंध्रा का मैं आपके पास लेकर आऊँगा, क्योंकि यहाँ से केला कटिंग की गाड़ियाँ भी अपनी कट रही है। तो यहाँ आंध्रा का केला क्यों मशहूर है वो चीज़ें भी मैं आपको दिखलाऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू. नमस्ते किसान, नमस्ते भारत, जय जवान जय किसान।